हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग बात करेंगे स्नायु की। तो स्नायु जो होता है उसको हम मॉडर्न में ligaments से कोरिलेट कर सकते हैं। तो स्नायु की संख्या जो होती है वो 900 होती है और शाखा में इसकी संख्या होती है 600 और मध्य शरीर में ये 230 स्नायु होते हैं और ऊर्ध्वजत्रु यानी क्लेविकल के ऊपर 70 स्नायु होते हैं। अब बात करेंगे शाखा की, तो शाखा में पूरे 600 स्नायु होते हैं, यानी कि एक शाखा में 150 स्नायु होते हैं। और शाखाएं आपको पता होगा कि शाखाएं जो होती हैं वो चार होती हैं, इसका मतलब दो हाथ और दो पैर। तो जो पैर की प्रत्येक उंगली में, यानी जो पैर की प्रत्येक उंगली होती है उसमें छः स्नायु होते हैं। तो एक एक पैर में कितनी पांच उंगलियां होंगी, यानी तीस स्नायु एक पैर में हो जाएंगे, पैर की उंगलियों में हो जाएंगे। अब बात करेंगे पाद तल, यानी जो सोल होगा, कूर्च, गुल्फ यानी एंकल जॉइंट के आसपास तीस स्नायु होंगे और जंघा यानी लेग रीजन में भी तीस स्नायु होंगे। जानू में दस स्नायु होंगे यानी नी जॉइंट में, और उरु में यानी थाई रीजन में चालीस होंगे और वंक्षण में दस होंगे। और मध्य, अब बात आएगी मध्य शरीर की। तो इस प्रकार हमने देखा कि शाखा में 600 स्नायु थे, 30 उंगलियों में, 30 पाद तल कूच गुल्फ में, जंघा में 30, जानू में 10, उरु में 40 और वंक्षण में 10। 30 30 60, 30 90, 10 100, 40 140 और 150। तो कुल मिला के 150 हो गए। ये आपकी एक शाखा में थे। तो शाखाएं पूरी चार हैं, तो टोटल स्नायु हो जाएंगे 600। टोटल स्नायु आपके 600 हो जाएंगे। तो अब बात आएगी मध्य शरीर की। मध्य शरीर में जो कटी यानी वेस्ट रीजन होगा उसमें 60 स्नायु होंगे। पृष्ठ, पृष्ठ में आपके 80 स्नायु होंगे और पार्श्व में, पृष्ठ मतलब बैक रीजन पीठ, और पार्श्व मतलब लेटरल साइड में आपके 60 स्नायु होंगे और उर यानी चेस्ट रीजन में 30 स्नायु होंगे। तो मध्य प्रदेश मध्य शरीर के हो गए 60 80 60 30, 60 60 120, 80 200 और 230 स्नायु पूरे हो गए मध्य शरीर में। अब बात करेंगे ऊर्ध्वजत्रु। ऊर्ध्वजत्रु में जो ग्रीवा होगी यानी नेक रीजन में 36 स्नायु होंगे और सिर में होंगे 34 स्नायु।
यानी कि इसमें पूरे हो गए सेवेंटी स्नायु। तो पूरे अगर हम टोटल देखें तो मध्य तो मध्य शरीर में आपके टू थर्टी थे, ऊर्ध्वजत्रु में सत्तर और शाखा में छः सौ, जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं। अब बात आएगी स्नायु के प्रकार, यानी स्नायु के टाइप्स। स्नायु जो होते हैं वो चार टाइप्स के होते हैं। पहला प्रतानवती, दूसरा व्रत, प्रथुल और सुशिर। प्रतानवती, व्रत, प्रथुल और सुशिर। जो प्रतानवती टाइप के स्नायु होते हैं वो कैसे होते हैं? लंबे होते हैं। और जो व्रत, व्रत का मतलब गोल, जो गोल स्नायु होते हैं। प्रथुल मतलब फ्लैट, जो एकदम चिपटे हुए होते हैं। और सुशिर का मतलब जो खोखले होते हैं, जिनमें स्पेस होता है। तो जो प्रतानवती स्नायु हैं वो पाए जाते हैं हस्त, पाद, संधि, यानी कि हाथों में, पैरों में और संधियों में। और जो व्रत स्नायु हैं वो भी हस्त, पाद और संधि में पाए जाते हैं। और जो प्रथुल हैं वो पृष्ठ, पार्श्व, उर और सिर में पाए जाते हैं। जो सुशिर स्नायु हैं वो आमाशय, बस्ती और पक्वाशय में पाए जाते हैं। अब देखेंगे स्नायु का महत्व। तो यहाँ पर है, पीड़ित हुई स्नायु जितनी व्याकुलता उत्पन्न करती है उतनी पीड़ा अस्थि, पेशियों, सिर और संधियों में आघात होने से भी नहीं होती। यानी अगर स्नायु इंजर्ड हो गए तो वो इतनी ज़्यादा, इतना ज़्यादा सीवियर पेन उत्पन्न करेंगे कि जितना कि अस्थि यानी बोन्स या मसल्स या सिरा या संधियों पर चोट लगने से भी नहीं होता है। जो सभी स्नायु होते हैं वो मांस, अस्थि और संधियों के बंधन बंधन होते हैं। यानी जो स्नायु होते हैं वो मांस यानी मसल्स, अस्थियों और संधियों को बांधने का काम करते हैं। ये बंधन बहुत ही ज़्यादा मजबूत होते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा मजबूत होते हैं और सभी संधियाँ स्नायु द्वारा बंधी होने पर बाहर वहन करने में समर्थ होती हैं। यानी कि अगर स्नायु नहीं होंगे तो जितने भी संधियाँ यानी जितने भी जॉइंट्स हैं वो किसी भी वेट, जो भी मतलब वेट को गेन नहीं कर पाएंगी, उठा नहीं पाएंगी। और फ्लेक्सन, एंटी फ्लेक्सन या जो कुछ भी मूवमेंट होते हैं वो भी उसमें भी बहुत ज़्यादा कठिनाई आएगी। फिर फोर्थ पॉइंट है, स्नायुओं द्वारा अस्थियों में घुमाव हो सकता है। यानी अस्थियों का घुमाव जो होता है वो स्नायु के द्वारा ही हो सकता है। अतः स्नायु को अस्थि, संधि, पेशी आदि की अपेक्षा विशेष महत्व है। इसीलिए तो हम लोग स्नायु की महत्ता पढ़ रहे थे, तो इसीलिए स्नायु की अस्थि, संधि, पेशी आदि की अपेक्षा विशेष महत्व है।